हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम चंदन कुमार है और स्वागत है आप सभी का हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है sol solutions. दोस्तों, वो स्टूडेंट्स जो कंटिन्यू हमारे चैनल पर बने हुए हैं या हमसे जुड़े हुए हैं, तो वो जानते हैं कि जैसा कि ट्वेल्थ क्लास के जो स्टूडेंट्स हैं, अब उनका जो स्कूल है वो स्टार्ट हो चुका है, छुट्टियां ख़त्म हो चुकी हैं, तो उनका बोर्ड का एग्ज़ाम है। तो उनकी बोर्ड के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कैसे करनी है ये हम उनको बताएंगे, कैसे चैप्टर के आंसर लिखने, कैसे क्वेश्चन आते हैं पेपर में, ये सारी की सारी बातें हम बताएंगे। एज इट इज़ जिस प्रकार हमने कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं बीए प्रोग्राम के, हमने उन स्टूडेंट्स को बताया था और उनके बहुत से कमेंट भी आए थे, मैंने जो कि आपकी पिछली video में आपको मैंने दिखाया भी था। तो आप वैसे हमारे जो यूट्यूब चैनल है उसके कमेंट्स बॉक्स में जाकर आप पढ़ सकते हो, समझ सकते हो कि हमारा चैनल किस लेवल तक आपकी मदद करता है आपके एग्ज़ाम में तैयारी करवाने में। तो आज हम ट्वेल्थ क्लास का शीत युद्ध का दौर, जो पॉलिटिकल साइंस का एक पहला लेसन है, उसकी हमने दो video पहले भी बना चुके हैं, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको जाके देख सकते हैं। आज ये क्या है कि शीत युद्ध के दौर का जो तीसरा पार्ट है, उसी चैप्टर की video का तीसरा जो पार्ट है, आज इस video को आप देखने वाले हैं। और इस video के अंदर आपको किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे और अगर ये क्वेश्चन अगर आपके सामने आ भी जाते हैं तो आपको किस तरीके से एक बेहतरीन ढंग से उन प्रश्नों का उत्तर देना है, तो इसके बारे में आपको पता चलने वाला है। तो दोस्तों, अपनी video शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आपको ये video अच्छी लगे तो हमारी video को लाइक करना। अगर आपको लगे कि भाई ये जो यूट्यूब चैनल है ये सिर्फ मेरी नहीं बल्कि और मेरे भाई बहन दोस्त जो भी हैं या दोस्त सबकी मदद हो सकती है, तो आप हमारे channel का link उन्हें भी share कर सकते हैं। और लगातार कंटिन्यू हर एक subject, not only political science बल्कि अदर subject की भी आप अगर update पाना चाहते हैं, जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिंदी, इंग्लिश, किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, किस तरीके से उनके आंसर लिखने, तो आप हमारे channel का link और भी जगह share कर सकते हैं ताकि हर कोई अच्छे से मार्क्स गेन कर सके। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पे जैसा देख पा रहे हैं कि दो ध्रुवीयता को चुनौती किसने दी, तो दो ध्रुवीयता को चुनौती हमारे जो गुटनिरपेक्षता है, गुटनिरपेक्षता ने दो ध्रुवीयता को चुनौती दी। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे जो स्टूडेंट्स ट्वेल्थ क्लास में जिन्होंने इनको अभी तक नहीं पढ़ा है तो वो गुटनिरपेक्षता है क्या। तो गुटनिरपेक्षता के बारे में अभी हम बात करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा एक नंबर का जो क्वेश्चन आपका आता है, तो ये उसके लिए क्वेश्चन था कि दो ध्रुवीयता को चुनौती किसने दी। पहली बात तो ये। अब ये दो ध्रुवीयता क्या थी, हमने पिछली video part 1 part 2 में इसके बारे में थोड़ा बहुत जिक्र किया था, जितना आपके एग्ज़ाम के लिए सफिशिएंट है। कॉलेज के स्टूडेंट्स को हमने बहुत बेहतरीन तरीके से हमने कॉलेज की वीडियोस में बता रखे हैं, अगर आपको डीप से जानना हो तो आप उसको भी देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम अपना टर्न करते हैं कि तीसरी दुनिया के देश किन्हें कहा जाता है और क्यों कहा जाता है। तो तीसरी दुनिया के देश को भी गुटनिरपेक्षता के जो सदस्य देश हैं उन्हीं को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि अब आप ये सोच रहे होंगे उन्हें तीसरी दुनिया का देश क्यों कहा जाता है, क्योंकि जो अमेरिका, जो उसका पश्चिमी गुट था, उसे पहली दुनिया के देश कहा जाता है, और जो दूसरे गुट हैंगे जिसे हम सोवियत संघ या जो पूर्वी गुट भी है जो सोवियत संघ के साथ के देशों के साथ है, उसे हम दूसरी दुनिया कहते हैं, और जो गुटनिरपेक्ष के साथ है उसे हम तीसरी दुनिया कहते हैं। अब ये गुटनिरपेक्षता है क्या, अब आप ये सोच रहे होंगे। तो जैसा कि आप जानते हो, अभी हम गुटनिरपेक्षता का अर्थ अलग से क्वेश्चन में बताने वाले हैं। एक एक चीज़ को मैं बिल्कुल ही डॉट से लेकर एक बड़े अक्षर तक मैं आपको बिल्कुल ही समझाने वाला हूँ, तो video देखते रहिए एंड तक। video अच्छा लगे तो लाइक भी करना दोस्तों और शेयर भी करना। तो गुटनिरपेक्षता जो है ये हम देखते हैं कि गुटनिरपेक्षता एशिया, अफ्रीका और जो लातीनी अमेरिका यानी जो आपका दक्षिणी अमेरिका है उसमें जो अल्प विकसित देश यानी ऐसे देश जिनका विकास नहीं हुआ था या रिसेंटली भारत की तरह वो आज़ाद हुए थे, उन लोगों को सुरक्षा देने के लिए, उन देशों को सुरक्षा देने के लिए जो शीत युद्ध का दौर में अमेरिका और सोवियत संघ से उनसे सुरक्षा देने के लिए गुटनिरपेक्षता का उदय हुआ था। तो इसके जो भी मेंबर बनते थे उसे तीसरी दुनिया का देश कहा जाता था। Is it clear? I hope आपको समझ में आ गया होगा। नहीं भी आया तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ आपके लिए कि जो गुटनिरपेक्षता के जो देश हैं उसको तीसरी दुनिया का देश कहा जाता है। इसके अंदर एशिया, अफ्रीका और लातिनी अमेरिका यानी दक्षिणी अमेरिका के जो देश हैं जो रिसेंटली आज़ाद हुए थे, हाल फिलहाल में जो आज़ाद हुए थे, उनके जो देश इसमें शामिल हुए उन्हें ही गुटनिरपेक्ष देश कहा गया। अब ये बात करते हैं कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन ये था क्या। अब हम बात करेंगे गुटनिरपेक्षता आखिर बला क्या थी। अब आपने ये तो जान लिया कि भाई गुटनिरपेक्ष था क्या, कौन देश शामिल हुए थे, लेकिन ये बला है क्या, जरा इसके बारे में देखो तो सही कि गुटनिरपेक्षता है क्या। तो शीत युद्ध का काल आप देश जैसा जानते हैं कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद से सोवियत संघ के विघटन तक चला, और सोवियत संघ के जब तक विघटन तक चला तो पूरी दुनिया दो खेमों में यानी दो गुट में विभाजित हो गई थी, एक अमेरिकी गुट और एक सोवियत संघ का गुट। इन दोनों गुटों में शामिल ना होने वाले भी बहुत से ऐसे देश थे जो ये चाहते थे कि ना तो हम अमेरिका के साथ जाना चाहते हैं और ना ही हम सोवियत संघ के साथ जाना चाहते हैं। तो गुटनिरपेक्षता ने ऐसे देशों को एक प्लेटफॉर्म दिया, एक मंच दिया, जो देश अमेरिका और सोवियत संघ के गुट में नहीं मिलना चाहते, यानी एक पूंजीवाद साम्यवाद की जो अर्थव्यवस्थाओं के साथ नहीं जुड़ना चाहते, वो गुटनिरपेक्षता में शामिल हो सकते हैं।
पहली बात तो ये कि भाई इन्होंने दुनिया को ये कहा है, सीधा सीधा कह दिया कि भाई गुटनिरपेक्षता का मतलब ये है कि भाई किसी भी गुट में शामिल ना होना, साथ ही साथ कौन सही है कौन गलत, कौन सही कर रहा है कौन गलत कर रहा है, इस बात का उत्तर देना उनके प्रश्नों के आधार पर। मतलब जो भी वो काम करते हैं उनके कार्यों के आधार पर, अगर अमेरिका सही करता है तो अमेरिका के पक्ष लेंगे, अगर सोवियत संघ सही लेता है तो सोवियत संघ के पक्ष में रहेंगे। अब ये बात आती है कि भाई गुटनिरपेक्षता जो था इसकी स्थापना किसने की, कब आया ये अस्तित्व में, तो ज़रा इसके बारे में बात कर लेते हैं। अभी तक हम ये जान चुके हैं कि गुटनिरपेक्षता क्या था, कौन कहाँ कहाँ के देश इसमें शामिल हुए, लेकिन कब स्थापना हुई, कितने देश इसके मेंबर हैं, ज़रा इसके बारे में भी हम ज़रा बात कर लेते हैं। तो गुटनिरपेक्षता जो आंदोलन है इसकी शुरुआत देखें या इसकी जो जड़ देखें, जड़ की शुरुआत हम देखते हैं युगोस्लोवाकिया जो आपका देश हैगा, इसके जोसेफ ब्राज टीटो, भारत के पंडित जवाहरलाल नेहरू और मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर, इन तीनों ने 1956 1956 में एक सदस्यीय सम्मेलन की थी इन तीनों देशों ने, जिसके बाद इस सम्मेलन को ही बाडुंग सम्मेलन या एफ्रो एशिया सम्मेलन कहते हैं। ये आप इंडिया की बुक में पढ़ेंगे। तो इस सम्मेलन, इन्होंने एक सम्मेलन किया था, इस सम्मेलन में ही क्या हुआ कि भाई गुटनिरपेक्षता की नींव रखी गई, इस जगह इसकी नींव रख दी गई। लेकिन आगे चल के जो इंडोनेशिया के सुकर्णो और जो आपके घाना नाम का एक देश है उसके वहाँ में एनक्रूमा, इन्होंने भी इसको जोरदार समर्थन दिया। मतलब ये पांच देश अब तक आप जान चुके हो, जिसमें भारत, युगोस्लोवाकिया, मिस्र, इंडोनेशिया और घाना, ये पांच देश ऐसे हैं जिन्होंने गुटनिरपेक्षता की स्थापना में अपनी अहम भूमिका निभाई। तो हम ये कह सकते हैं कि ये पांच देश ऐसे रहे जो संस्थापक देश रहे। किस चीज़ की संस्थापक देश रहे? गुटनिरपेक्षता के संस्थापक देश रहे। अब गुटनिरपेक्षता का सबसे पहला सम्मेलन, यानी गुटनिरपेक्षता ने दुनिया को ये प्रूफ दे दिया कि भाई हमारा भी एक खेमा है, हमारा एक गुट है। इसका सबसे पहला सम्मेलन 1961 में बेलग्रेड में हुआ, बेलग्रेड में हुआ। अब ये जो सम्मेलन हुआ तो इसके कुछ परिणाम निकले सम्मेलन के। परिणाम का मतलब परिणतियाँ। इसके बाद कुछ पॉइंट्स उभर के सामने आते हैं पूरे विश्व में जो गुटनिरपेक्षता की वजह से ही सिर्फ हुए थे। दोस्तों ध्यान रहे, क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गुटनिरपेक्षता का क्या अर्थ है, इसकी स्थापना कब हुई, किसके द्वारा हुई और इसकी क्या परिणतियाँ निकली। तो सबसे पहली परिणतियाँ ये निकली, सबसे पहला परिणाम ये निकला कि जो पांचों देश जिन्होंने इसकी स्थापना करी वो पांचों को पांचों देशों ने ये इस संगठन, संगठन भी कह सकते हैं हम इसको, जो गुटनिरपेक्ष है, आंदोलन भी कह सकते हैं और एक सहयोगी संस्था भी कह सकते हैं। तो इन पांचों ने एक कॉन्ट्रैक्ट किया आपस में कि हम एक दूसरे का आपसी सहयोग बनाए रखेंगे, किसी भी कीमत पर, हम किसी पे भी हमला नहीं होने देंगे। तो ये पहली बात तो इन्होंने ये तय कर दी कि इन पांचों देशों के बीच में आपसी जो सहयोग है वो लगातार बरकरार रहने वाला है। पहला पॉइंट तो ये क्लियर हुआ आपका। चलिए दूसरे पॉइंट के बारे में बात करते हैं। जो दूसरा पॉइंट इसका आप देख सकते हैं कि शीत युद्ध का जो प्रचार प्रसार है, प्रचार प्रसार का मतलब होता है फैलाव, कि शीत युद्ध को और ज़्यादा फैलने नहीं देंगे, इसके दायरे को कम करेंगे। क्यों कम करेंगे? क्योंकि अगर शीत युद्ध ऐसे ही चरम पे बना रहा तो कभी भी युद्ध हो सकता है, और युद्ध कभी भी हुआ तो उसका लॉस ये होगा कि भाई ताकतवर देश अपनी ताकत को बढ़ाने के लिए फिर से जो गरीब पिछड़े देश हैं उन देशों को गुलाम बनाना शुरू कर देंगे। तो दूसरी बात इन्होंने क्या पर, उनकी क्या परिणतियाँ निकलती है कि भाई परिणतियाँ निकलती है कि शीत युद्ध का जो प्रचार प्रसार है इस पे रोक की कोशिश जितनी जहाँ तक संभव हो सकती है वहाँ तक संभव की जाएगी। नंबर तीसरी बात हम करते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर जो भी बहुत से नए देश उभरे, हालांकि 16 देश थे जो कि अफ्रीका से उभरे और वो संयुक्त राष्ट्र संघ में भी शामिल हुए। तो ये कुछ परिणतियाँ निकली जो कि क्या रही, गुटनिरपेक्षता के बाद पूरी दुनिया में देखने को मिली है। अगर हम बात करें गुटनिरपेक्षता के सम्मेलन की, तो हमने देखा कि गुटनिरपेक्षता का जो सम्मेलन था वो सबसे पहला सम्मेलन 1961, 1961 में बेलग्रेड में हुआ था। लेकिन इसके वर्तमान समय में एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग दोस्तों आपको आंसर लिखना है तो आपकी बुक के अकॉर्डिंग 14 सम्मेलन हुए हैं। जो चौदहवां सम्मेलन है वो हवाना, क्यूबा की जो राजधानी है, ठीक है, हवाना, वहाँ पर हुआ है और इसके सदस्यों की जो संख्या है वो बढ़कर अब 116 हो चुकी है इस सम्मेलन के अनुसार। लेकिन इसमें 15 पर्यवेक्षक देश भी शामिल ऐसे हुए, यदि उनको पसंद आया तो आगे चल के वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। दोस्तों ये डाटा आपका 2006 का है, लेकिन आप अब हो 2019 में। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि 2000 जो 19 है, 19 का डाटा अब तक जो गुटनिरपेक्षता का यही रहा है कि भाई गुटनिरपेक्षता ने अपने 18 सम्मेलन कर लिए। आखिरी सम्मेलन जो है आपका नेपाल की राजधानी बाडुंग में हुआ था और इसमें 125 से भी अधिक देश शामिल हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में दोस्तों बात करते हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और गुटनिरपेक्षता से जोड़कर इसका क्वेश्चन कई बार ही बना दिया जाता है। तो आपको अगर उस शब्द का मतलब ही समझ नहीं आएगा तो आप उसका उत्तर नहीं लिख सकते, ये आपको समझना चाहिए। इसीलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप उस प्रश्न को समझें पहले कि तटस्थता, तटस्थता होती क्या है, जरा इसके बारे में आपको बता दें कि क्या अर्थ होता है तटस्थता। तो तटस्थता है जो है, इसका बेसिकली सिंपल मतलब ये होता है कि भाई किसी भी प्रकार के युद्ध में शामिल ना होना, पहली बात तो ये। और युद्ध के बाद अगर युद्ध हो भी जाता है बाई चांस कभी भी, तो उस युद्ध पे होने के उपरांत आप किसी पे भी ये प्रश्न नहीं लगाओगे कि आप गलत थे या आप सही थे। तटस्थता वो होती है कि भाई किसी का भी फेवर, किसी का भी पक्ष ना लेना, अपनी जो नीति है आपकी उसी नीति पर आप कायम रहते हो, जैसे पहले थे वैसे बाद में ना आप युद्ध में शामिल हुए, ना युद्ध में कौन सही था कौन गलत, आपको युद्ध से कोई भी मतलब नहीं है। यही मीनिंग होती है तटस्थता का। तो दोस्तों छः नंबर का क्वेश्चन कई बार मिला के ये पूछ लेता है कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन किस प्रकार एक तटस्थता की नीति थी, पलायन की नीति नहीं थी। पलायन का मतलब कायरता की नीति होती है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपके बोर्ड के रिगार्डिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस क्वेश्चन को मैं बाद में आपको डिस्कस करवाऊंगा अगले पार्ट की जो video नंबर फोर पार्ट आपको मिलने वाली है। दोस्तों मैंने आपको जैसा बताया अभी थोड़ी देर पहले कि आपको चैप्टर से रिगार्डिंग एक एक डाउट बिल्कुल जड़ से लेकर आपके आसमान तक चैप्टर से ऐसा कोई क्वेश्चन ही नहीं बचेगा जो आपके एग्जाम में आ जाए और आप उसका उत्तर ना लिख सको, पूरी बुक खंगाल दोगे आप। बस आपको करना क्या है कि डेली बेसिस पे जो भी आपके लिए वीडियो अपडेट होती है आप उसको देखना है और आपको और भी मित्रों को शेयर करना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है, ताकि और भी भाई बहन जो हमारे इस video का पूरा लाभ उठा सकें। चाहे आपके स्कूल में आपके टीचर्स आपको पढ़ाते हैं या नहीं पढ़ाते, पर हमारा काम है आपको पढ़ाना, तो हम उस काम को ज़रूर करेंगे। और आपसे बस इतना ही सहयोग है कि भाई आप इस video को और भी शेयर करें। जरा बात करते हैं आगे दोस्तों कि प्रश्न नंबर 16 इसी चैप्टर का कि क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से भी एक है। ये चार नंबर का क्वेश्चन है, वैसे आपका आ जाता है। इसमें एक क्वेश्चन और मिलेगा, फिर आप क्वेश्चन देख सकते हैं स्क्रीन पर कि नव अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था, एक तो सिर्फ शॉर्ट में ही लिख देता है, एक नाम इसका और है नियो, शॉर्ट में लिख देता है नियो, इंग्लिश में भी लिख देगा या हिंदी में भी लिख देगा नियो, या नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था क्या थी और इसकी प्रमुख मांगों को बताइए। चार नंबर का क्वेश्चन भी हो सकता है दोस्तों, छः नंबर का क्वेश्चन भी हो सकता है। तो आपने आज ज़्यादातर क्लास में आपने क्या सीखा, आपने गुटनिरपेक्षता के बारे में ही सीखा। तो आप सोच सकते हैं गुटनिरपेक्षता कितना इंपॉर्टेंट है। इस जगह भी गुटनिरपेक्षता का पॉइंट है, जरा समझ लेंगे क्या पॉइंट है कि गुटनिरपेक्ष देशों द्वारा, क्यों? क्योंकि गुटनिरपेक्ष देश के अंदर जो गुटनिरपेक्ष जो था उस संगठन के अंदर ज़्यादातर अल्प विकसित देश ही शामिल थे। तो उन देशों के विकास के लिए, उन देशों की गरीबी निकालने के लिए, उन देशों से गरीबी निकालने के लिए एक नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की मांग होती है और इसी प्रकार से नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था का उदय होता है। कॉन्सेप्ट क्या निकल के आता है दोस्तों आपके सामने? कॉन्सेप्ट ये निकल के आता है कि व्यापार और विकास से संबंधित संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसे आप यूएनओ के नाम से भी जानते हो, उसने एक सम्मेलन किया था। कब किया था? 1972 में, 1972 में किया था। उस सम्मेलन का नाम क्या था? United Nation Conference on Trade and Development, जिसे शॉर्ट में अंकटाड भी कहते हैं। एक नंबर का क्वेश्चन ये आ सकता है, इसलिए मैंने अलग से ही ब्लैक पेन से आपके सामने हाईलाइट कर दिया है। तो 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक सम्मेलन किया। इस सम्मेलन में सीधा सीधा कहा गया towards a new trade policy for the development. तो एक नई ट्रेड पॉलिसी बनाई गई, एक नई व्यापारिक पॉलिसी, एक नई व्यापारिक व्यवस्था बनाई गई। किस लिए बनाई गई? ताकि देशों का आर्थिक विकास, टिकाऊ विकास हो सके। तो इसके कुछ मांगे रही, क्या क्या मांगे रही, जरा बात करते हैं एक एक करके सारी मांगों के बारे में दोस्तों। तो सबसे पहली मांग आपकी रही कि अल्प विकसित देशों, जितने भी अल्प विकसित देश हैं, यानी जिनका ज़्यादा विकास नहीं हुआ है, अल्प विकसित जितने भी देश हैं उनके प्राकृतिक जितने भी संसाधन हैं, खनिज, कोयला, पेट्रोल, उन सब का यूज़ और उन सब का नियंत्रण हो, वो ही देश कर सके, ना कि पश्चिम के देश करें। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों कि अल्प विकसित जो देश है वो क्या कर सके कि अपने जितने भी जैविक संसाधन हैं या अजैविक संसाधन हैं, उन सभी का प्रयोग जो है वो खुद वहाँ के जो देश के जो सदस्य हैं या देश जो है वो खुद कर सके, ना कि पश्चिम के अमीर देश उसका प्रयोग करें। पहला पॉइंट तो ये क्लियर हुआ आपका। जरा दूसरे पॉइंट के बारे में आपको बताते हैं। जो दूसरा पॉइंट आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, दूसरा पॉइंट यही है कि जो अल्प विकसित देश हैं वो पश्चिम की बाज़ारों से, बाज़ारों तक भी उनकी पहुंच हो। पहली बात तो ये कि पश्चिम के जितने भी बाज़ार हैं, यानी अमेरिका के व्यापार, यूरोप के व्यापार, ठीक है दोस्तों, तो इनके व्यापार या जापान के व्यापार, ठीक है, तो इन व्यापार, इन जगह के जो बाज़ार हैं, इन जगह के बाज़ारों में वो पहुंच सके, वहाँ पर अपना व्यापार कर सकें और व्यापार के ज़रिए जो भी लाभ उन्हें अर्जित होता है उससे वो अपना मुनाफा कमा सकें। तो आई होप दूसरा पॉइंट भी आपका क्लियर हुआ। चलते नंबर थर्ड की तरफ टर्न होते हैं। तो नंबर थर्ड बेसिकली यही है कि अल्प विकसित देशों द्वारा पश्चिम के देशों से, मतलब अल्प विकसित जितने भी देश हैं उन देशों को जो पश्चिम से जितनी भी तकनीकें आपकी प्रौद्योगिकी आ रही हैं उनकी लागत कम हो। लागत कम होने का मतलब यही है कि उन देशों जो पश्चिम से जितनी भी टेक्नोलॉजी आ रही है, बड़ी बड़ी मशीनें आ रही है, वो सस्ते दामों पर जो ये अल्प विकसित देश हैं इन्हें दी जा सके। नंबर फोर पॉइंट के बारे में बात करते हैं। जो चौथी मांग है दोस्तों, चौथी मांग बेसिकली यही है कि अल्प विकसित देशों को अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संस्थाओं आर्थिक संस्थाओं में भूमिका बढ़े। अब ये सोचोगे अब आर्थिक संस्था क्या होती है?
आर्थिक संस्था वही होती है जो पूरी दुनिया की, पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था को उबारने की बात करती है, उसके विकास के बारे में बात करती है। अब बोलोगे सर हमें ऐसी संस्था के बारे में तो पता नहीं। क्यों नहीं पता आपको? आपको पता है, अब आप जानने वाले हो, आप कभी नहीं कहेंगे कि आपको नहीं पता। तो तीन संस्थाएं ऐसी है जो आर्थिक संस्थाएं बेसिकली बड़ी विश्व लेवल पर है। एक तो डब्ल्यू टी ओ जिसे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन कहते हैं। नंबर दो आपका डब्ल्यू बी जिसे आप वर्ल्ड बैंक यानी विश्व बैंक कहते हैं। और नंबर तीन I am F यानी जिसे आप इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कहते हैं। ये तीन बड़ी आर्थिक संस्थाएं हैं। अगर इनमें गरीब, पिछड़े या अल्पविकसित देशों की अगर भूमिकाएं बढ़ेंगी तो उनका डेवलपमेंट अपने आप ही धीरे-धीरे निखरने लगेगा। तो आज के सेशन जो दोस्तों आपके लिए बेसिकली यही रहा कि आपको हमने कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताए जो शीत युद्ध के दौर से आपके एग्जाम में आ सकते हैं, और अगर आ जाएं तो आपको किस तरीके से उत्तर उसका लिखना है। इसी प्रकार की अच्छी-अच्छी video हर subject की पाने के लिए channel को subscribe करें और मित्रों तक हमारा channel share करें। video देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर video आपको अच्छी लगे तो एक अपनी तरफ से थम्स अप यानी लाइक का जो बटन है आपके सामने उसको भी दबा देना, ताकि मैं आपके लिए और भी video इसी प्रकार की ला सकूँ, ताकि मुझे भी पता चले ना कि मेरा जो काम मैं कर रहा हूँ वो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल आपको लग भी रहा है कि नहीं लग रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में गाइस, कल मिलते हैं, बाय बाय।